कई लोग मीठा खाने के शौकिन होते हैं, उन्हें मीठा खाने का बस एक बहाना ही चही होता है, लेकिन मीठा खाने की ये आदत कुछ लोगों में तलब या एक नशा भी बन जाता है, उन्हें हर समय खाने में सिर्फ मीठा ही चही होता है, लेकिन अधिक चिनी के सेवन से मध में रिदय संबंधी विमारी के अलावा अधिक वजन बढ़ने की समस्या भी होने लगती है कई रिसर्च में ये बाद साबित हो चुकी है कि नमक के सेवन से अधिक घातक छिनी का सेवन करना होता है हलाकि रातो रात मीठा खाने की आदत को छोड़ा नहीं जा सकता है इस आदत या लत को काबू करने के लिए आपको धीरे धीरे शुरुवात करनी होगी लेकिन इन टिप्स को एक आगरता से फॉलो करने से आप मीठे की क्रेविंग से छुटकारा पा सकते हैं अगर आप सच में मीठा खाने की आदत को नियंतत करना चाहते हैं तो सबसे पहले प्रोसेस शुगर का सेवन करना बंद कर दे और जिन खादे पदार्थों पर आर्टिफिशल स्वेटनर का इस्तमाल होता है उनसे धूरी बना ले अगर आप मीठे के शौकिन है तो आपको बार-बार भूक लगने पर आपकुछ न कुछ मीठा धूरते ही होंगे आपको सबसे पहले अपनी इस आदत पर काबू करनी की ज़रूरत है छोटी-मोटी भूक के लिए हमिशा अपने पास कोई हेल्दी स्नेक्स का इंतजाम करके रखें ताकि आप भूक लगने पर पेश्ट्री डोनट्स या कुछ मीठा खानी के बजाए हेल्दी स्नेक्स पर ध्यान दें खूब पानी पीए कई पर अचानक से कुछ लोगों में मीठा खानी की क्रेविंग शुरू हो जाती है अगर आपको कभी भी मीठा खानी की क्रेविंग हो तो सबसे पहले एक गिलास पानी का सेवन कर लें और कुछ मिनट के लिए इंतजार करें प्रोटीन युक्त आहाल लें बार-बार भूक लगने का मतलब है कि आपके शरीर को उचित मातरा में पोशक तत्वर नहीं मिले हैं इसलिए जरूरी है कि आप अपनी भूक को नियंत्रित करें और बार-बार कुछ खानी के बजाए अपनी डाइट में अच्छे मातरा में प्रोटीन खाएं इससे आपको भूक कम लगेगी